स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टेडी विद अमन खुल में तो आज की इस वीडियो में हम क्लास 10 का जो आपका सांपल पेपर जो प्रैक्टिस पेपर है उसे सॉल्फ करेंगे जो कि आपका हमने सेक्शन ए सेक्शन बी और सेक्शन सी ए बी पहले ही सॉल्फ वही सीम आपको यहां पर लिखनी है नेक्स्ट कोशन नमबर 27 ने प्रूफ देट कॉस्टी तीट माइन साइं थिटा प्लस अपन में कॉस्टीट प्लस साइं थी गिटा प्लस टीट प्लस कॉर तो यह सेम क्वेशन एंटिका इट पोइंट जो आपकी फोर एकसरसाइज है उसमें आपको लास्ट के जो कोशन है कोशन नमबर 10 से लेके 15 के बीच में ये कोशन आपको मिल जाएगा और वहीं सेम आपको उतारना है नेक्स्ट इन फिगर आपको फिगर दे रखें टीपी और टीक्यू जो है वह एक सेंटर से एक्स्टेनल पॉइंट से ड्रॉख करें गए दो टेंजेंट है आपको पनाना है पी टीक्यू जो आपका है यानि यह वाला एंगल वह डबल है यह एकर हम यह लाइन कीशे इस कि यहां पर जॉइंट होटैंगे आप देख सकते हैं यह इपूरा चुपा फॉरा सब्सक्राइब कांगल होगा तो कि टेंजेंट से यहां से परपेंडिकूलर जो लाइन रहोती हो नाइंटी डिगरी कांगल बनाती है यह हमारी मदम यहां आपना को पते लिए हैं दर हमें प्रीं को यह शोग ہے और हैं यह अगल इंगल है एंगल 2 यह वन माल लिया तो इसे हमने एंगल 2 माल लिया तो हम कह सकते हैं इसे झ Img finaleٹ 7000 वह तो इसे आंगल थैन आव माल ले इतना हमने माल लिया तो हमें पता है angle जो 2 है plus mean angle जो 3 होगा वो 90 degree के equal होगा यानि angle 2 और angle 3 ये दोनों मिला के 90 degree के होंगे तो हम angle 3 को 90 minus angle 2 भी लिसकते हैं बस हमने angle 2 को इसरा के minus कर दिया नेक्स्ट एंगल 3 और एंगल 4 यानि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिलके 90 डिगरी का बना रहा है तो ये वाला और ये वाला एंगल एक्वल है तो एंगल 3 को हमने एंगल 4 के लिख दिया क्योंकि PT हमारा RT के एक्वल है ये वाला जो PT टेंजेंट है वो RT के एक्वल है और equal tangent होंगी तो equal angle भी होंगे तो हमें पता है angle 1 यह यह वाला angle angle 1 then angle 3 then angle 4 यह जो हमारा पूरा ऐसे यह तीनों angle कसम कितना हो 180 degree होगा angle 1 plus angle 3 plus angle 4 is equal to 180 degree तो angle 1 अब angle 3 यह हमारा angle 4 के equal है अभी हमने उपर देखा कि angle क्योंकि दोने टेंट इक्वल है पीटीस वल्टो आटी तो angle 4 को भी हम angle 3 लिख लेते हैं तो स्लाइक ऐसे angle 3 plus angle 3 equal में 180 degree तो angle 1 plus 2 angle 3 यह यह angle 3 दो होगे न इक्वल में 180 degree अब हमें पता है angle 1 हमें निकालना है angle 1 180 टू एंगल 3 इदर आके माइनस को रहागा तू एंगल 3 यह इतना कर लिया अब आगे मैंने सुबह 180 degree माइनस 2 angle 3 हमने अभी उपर निकाला था angle 3 की value हमने निकाली थी 90 माइनस एंगल 2 यह निकाला था उपर जो मैं आपको पहले अभी करा है आप पीछे करके देख सकते हैं तो यहीं आपको 90 माइनस एंगल 2 तो फिर क्या करेंगे 180 है माइनस 2 और 2 angle 2 90 माइनस एंगल 2 है तो 2 को 90 से मिल्टिप्ला करेंगे तो 180 माइनस 180 आजाएगा और 2 angle 2 से मल्टिप्ला होगा तो 2 angle 2 बन जाएगा माइनेस कखाई तो यह प्लस का वनेटी यह माइनेस का वनेटी कर जाएगा गाँ तो यह सब किसके साथ सॉल करें थे एंगल One इस इक्वल तो रखें तो अगल One is equal to two तो आंगल two प्रूफ हो गया है या यह हमें प्रूफ करना था नेक्सक्त्स है नुम्बाइंट्र को जो एक से नभे तक के नंबर है निन में वह रखी जाते हैं अगर एक काड राइनम्ली बाक्स निकाल जाता था तो आपको प्रोबबियुट्ट्र रणाने दो डिजेट नंबर की तो दोडिजेट नंबर हमारे कहां से स्टर्ट हों गे दस से ग्यारा से लेकिए नब्बे तक होंगे प्रोबैबिलिटी कितने होगी अब दस से लेकिन अब्बे तक आप गिंते नहीं रजाएगा हमें क्या करना होता है हमें इसमें टोटल नंबर हम काउंट करेंगे तो वह 81 आएंगे और टोटल नंबर है 19 तो फेवरियल आउटक परफेक्ट प्रक्वार कॉन कॉनस होते है 149 16 और सारे आपको होते है चारी लिख सकते है 25 36 देन 49 देन 8 का 64 देन 9 का 81 इतने होंगे 90 का नहीं होगा क्योंगी 9 का नहीं होगा 9 का आपका जाद हो जाएगा 90 से सरी 10 का नहीं होगा 10 का जाद हो जाएगा तो 81 तक हमारे होंगे तो टोटल कितने है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 टोटल 9 परफेक्ट स्क्वार है और टोटल नंबर 19 है तो 9 अपॉन में 90 वन अपॉन में 10 आपका अंसर होगा यह आपकी प्रोबैबिलिटी है नेक्स्ट क्वेस्चन है क्वेस अब 5 से सारे नंबर 5 जो तिन 5 की टेपल वाले सितने मिनमर हो सारे डिविजल हो जाएं यह पांच दस पंद्रा वीस अरा ऐसा से नभ्य तक सारे डिविजल हो जाएंगे अब हम पूरा नहीं लिखना है क्योंकि हमें तो बस प्रोबैबिलिटी बतानी है तो यह टोटल नं चाह popularity लिखना ही अगर्ज अगर्टे को नाइंटे में कितने नंबर आएंगे जीवन से लेकर फाईंच इसारे कि पांटे में और इंटे को 15 और यह थो ऩो से व मोइंटे को दिवाईडों से कम अएंगा तो हम आसा क्यों अठारा नमबर जो है वह पांच से डिविजवल हो जाएंगे टोटल नमबर 90 है तो यह आपका हो जाएगा 9 और यह जाएगा 45 यह 1 और यह अपन में 5 तो 1 अपन में 5 आपका आंसर होगा नेक्स्ट है एक रेड क्वीन और एक ब्लाक जैक रिमूव कर जाते हैं 52 प्लेइंग कार्ट से अधवा कोशन है रेड क्वीन निकाल जाते हैं और ब्लाक जैक 52 कार्ट से निकालते हैं तो दो रेड क्वीन हमारी निकाल दी गई तो यह दो हो जाएंगे और ब्लाक जैक भी द only card Ran from the remaining Candice तो आपको probability बताने है जितने remaining cards 48 cards बचाएं उनमेंसे red card की क्या probability probability too red card आपको बतां 24 होते हैं 26 red card होते हैं और 26 black card होते हैं 2 red card red quinds पहले ही निकाल दी गई हैं तो यहाँ पे 24 बचे और टोटल नंबर 48 है तो यह हमारा पॉन में तू प्रोबैबिलिटी आपकी आ जाएगी देन सेक्टीन है क्वेशन ना जैक नौर किंग ना जैक होना चीए ना किंग होना चीए यानि पहले तो हमापा 48 आउटकम से जैक हमारे चार होते हैं वो तो एक हमारे चार होंगे वो हट गए जैक अल्रेडी दो निकल से तो और बैचे वह भी निकल लिए यहां से तो माइनस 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 का 6 फॉर्टी एट माइनस 6 करेंगे तो हमारा 42 आ जाएगा अब 42 में से 42 जो है मतलब यह हमारी प्रोबैबिलिटी आ थी जैक और किंग अटाने पर 42 टोटल होंगे और टोटल है 48 तो यह आपका 7 अपॉन में 8 से हमारा जो है कट जाएगा 7 अपॉन में 8 आपकी इसकी प्रोबैबिलिटी आ जाएगी नेक्स्ट है कोश्ट नमबर थर्ड आइजर आ किंग और क्वीन या तो क्वीन होना चाहिए य तो आपका 6 प्रोफेवरिल आउटकम हो गया और टोटल आउटकम 48 है तो 6 by 48 यह वन अपॉन में 6 आपका अंसर है नेक्स्ट कोश्ट नमबर थर्टीन है फाइंड वेल्य ओफी विच क्वाडिडिक एक्वेशन पी एक्स माइनस 2 प्लस 6 इसवाल तो जीरो हाज इक्वल रूट्स तो पहले इस एक्वेशन को हम फॉल्फ कर लेंगे पी एक्स को एक्स से मल्टिप्लाय करेंगे तो पी एक् हरए लीस इसकोशे करेंगे तो प्लस का 6 प्लस का 6 ईकवल शीरो अभर में बता है rustom के और यहां पर पी है जाए मैनस 2 वैल्य जाए जूरी मैनस 2 सब् tats मा थिसके हैं अब हमें किसके लिए निकालने है equal roots के लिए निकालने है formula लगा जाएंगे आपको लिखना होगा 4 equal roots 4 equal roots तो D हमारा 0 के equal होता है D का formula के होता है B square minus 4AC B square यानि B की value है 2P का square minus 4 into A की value P then C की value 6 equal में 0 2P का square तो 2 का square 4 और 4P का square then minus में 4 is exact 24 और P है तो P लग गया equal में 0 तो 4P square minus 24 में common लेंगे तो 4P बहर common आजाएगा P minus 6 अंदर रह जाएगा तो 4P को P से करेंगे तो 4P square आएगा और 4P को 6 से करेंगे तो 24P आएगा वसी हमने कर लिया अब एक बार P को हमें P minus 6 को 0 के equal रखने है एक बार 4P को तो एक बार P की value हमारी 0 आजाएगी तो 4 multiply में डिवाइड में जाके तो 0 आजाएगा और एक बार minus 6 से उधर आके प्लस को रहेगा तो P की value एक बार 6 आजाएगी तो हमें P की value 6 आजाएगा यह आपका अंसर हो जाएगा एक साल पहले एक साल पहले एक साल पहले एक जो मैन है वह अपने बेटे से आठ गुना ओल था उसके एज का पर आज की एज में एज इस इकॉल ओड़ा स्क्वाइर आज के दिन है आज उसके स्क्वाइर पहले आगर 9 नौ साल का बच्छा तो इसकी जो पिता की जो एज यह उसके स्क्वाइर की यानि 81 की आपको इनकी प्रेजेंट एज बतानी है तो हमने बेटे की आपको पूरा लिखना है present age of the sun हमने x मान लिया और present age of the man present age यानि आज की हमने उसके पापा की x square मान ली अब एक साल बाद ये present का situation है अब एक साल बाद यानि one year later मैंने ऐसे लिख दिया age of the sun sorry one year एक साल पहले कैसी थी उसके एज उसकी एज थी एक साल पहले x हमने मान लिया और एक साल घटा दिया तो x minus 1 मान लिया फिर उसके पापा की एज क्या थी x square man उसके पापा की एज थी उसमें से एक घटा दिया तो x square man minus 1 हो गया अब हमें क्या पता है according to the question जो age of the man है वो 8 गुना है अपने सन की यानि जो age man की है वो equal है 8 गुना age sun की यानि बेटे की तो age of the man क्या है एक साल पहले x square minus 1 और 8 गुना का 8 ही लिखेंगे age of the sun क्या है x minus 1 तो solve करेंगे इसे x square minus 1 है तो इसे हम खोल सकते है x minus 1 और x plus 1 कैसे a square minus b square और 1 का square तो 1 ही होता है वैसे हमने खोल दिया देन 8 और यह क्या है x minus 1 यहां multiply में यहां इदर आके divide हो जाए तो यह इस पर यह कट गया x plus 1 is equal to 8 तो x plus 1 is equal to 8 यानि x is equal to plus का 1 है इदर आके minus का x की value 7 आगी अब तो हमें बते लिए बेटे की सन क्या है मतला बेटे की एज हमने x मानी थी तो उसकी एज 7 years है और man की एज उसका square है यानि 7 का square करेंगे तो 49 आपका man की एज आ जाएगी next section दिया है वो हम अपनी next video में करेंगे चैनल को भी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज subscribe जरू करें वीडियो अच्छ लगी तो इसे like करें और दोस्तों साथ share जरू करें थैंक्स वाचिन के उपे गई सवचाब लगीज करेंगे और दोस्तोदय्ध थारल किया जरू करेंगे प्यर्म से